मैं स्क्रीन की इस साइड से जो ना इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ और तुम स्क्रीन की उस साइड से जो है इस वीडियो को देख रहे हो। मैं तुम्हें पर्सनल लेवल पे तो नहीं जानता, लेकिन एक बहुत ही बड़ा डिसीजन जो तुमने लिया है वो जानता हूँ, and that was wasting 11 precious months जो कि तुम्हारी प्रिपरेशन के थे। और ये एक बहुत ही ख़राब डिसीजन था, माँ कसम सच बता रहा हूँ, क्योंकि आज से जस्ट 2 या 3 साल पहले मैं भी एकदम सेम स्टेट में था, अपने टेंथ के बोर्ड्स दे रहा था। चाहता तो मैं भी एक गलत डिसीजन बना सकता था कि भाई नहीं पढ़ना है, ये करना है, वो करना है, मज़े करेंगे, मस्ती करेंगे, सारी चीज़ें ठीक है भाई। अभी बस एक मिनट के लिए ये समझना कि तुम्हारे बड़े भैया जो ना तुमसे बात कर रहे हैं। मैं एक चीज़ और बता दूं तुमको कि जो ना if you are at the age of 16, मैं भी जो है भाई 18 ही साल का हूँ। I know that कि इस समय पे जो ना बच्चे के दिमाग में क्या चल रहा होता है, क्या सारी चीज़ें जा रही होती है, because I have been through it like सिर्फ 2 साल पहले ही, तो मैं जानता हूँ एग्जैक्टली क्या एक लाइक मेंटल स्टेट में अभी तुम हो। बस मैं यार एक छोटा सा सवाल करूंगा तुमसे और मैं गारंटी दे रहा हूँ तुम उसका जवाब अगर सही तरीके से देते हो ना, then I am with you bro, तुम लेकर के अपना बोर्ड्स बचा रहे होगे, ये तुम्हारी लाइक मैं एक गारंटी दे सकता हूँ इस चीज़ की। लेकिन अगर तुमने गलती से भी गलत डिसीजन ले लिया जो तुमने बहुत पहले ले लिया था, तो तुम कॉन्स्टेंटली लेते हुए आए हो, तो फिर मैं गारंटी दे रहा हूँ तुम रिग्रेट करोगे। एंड द थिंग इज, एक कोई भी जो बच्चा होता है ना, इतनी चीज़ मैंने ऑब्जर्व की है, वो कितना ही शरारती हो, कितने ही उसने गलत डिसीजंस लिए हो, लेकिन जब बात मम्मी पापा पे आती है ना, कोई भी बच्चा कैसा भी हो, वो इतने ज़्यादा इमोशनली अटैच्ड होते हैं कि वो गलत लाइक कभी भी गलत डिसीजन ले ही नहीं सकते। तो इनडायरेक्टली मैं यही बोलना चाह रहा हूँ कि तुम जो भी हो, तुम अपने मम्मी पापा का बुरा तो नहीं चाहते। And now if I just ask one question, जो तुमने अभी तक देखा है, तुम इतने तो समझदार हो चुके हो और इतनी चीज़ें तुमने ऑब्जर्व कर ली हैं, मुझे एक बस बहुत छोटी सी बात बताओ बॉस, एक जो बच्चा होता है जिसने जो ना लेकर के अपनी टेंथ को बर्बाद किया है, you might have seen your seniors right, neighbour में या फिर लेकर के कोई रिश्तेदारों में या फिर कोई फैमिली फ्रेंड्स में, you must have seen them. जो भी एक वो बच्चा होता है जिसने अपनी 10वीं को बर्बाद किया है या फिर इनडायरेक्टली उसने अपनी पढ़ाई में जो ना अच्छे तरीके से वो नहीं पढ़ रहा है, सारी चीज़ें जो ना ख़राब कर रहा है पढ़ाई में, क्या बोला जाता है कि इसके मम्मी पापा इस पर ध्यान नहीं देते होंगे। अच्छा, अब एक बार केस खुद पे लेते हैं, मान लो अगर हम भी जो ना लेकर के अपना रिजल्ट बर्बाद कर लेते हैं, सोसाइटी तो सेम रहेगी, वो सेम बातें करेगी, they all just say that कि इनके मम्मी पापा ने जो ना लेकर के, लेट सपोज तुम्हारा नाम राहुल है, तो राहुल के मम्मी पापा ने जो ना लेकर के ढंग से इस पर ध्यान नहीं दिया। पूरी 16 साल की जो अपब्रिंगिंग है उनकी, इतनी जो उन्होंने मेहनत की है तुम्हें पालने पोसने में, उस पर एक सेकंड में सवाल जो है समझ रहे हो तुम, बन जाएगा। And if you really want that to happen, तो भाई फिर तो मैं तुमसे क्या ही कहूँ, तुम टेंथ में क्या, तुम कभी भी कुछ अच्छा नहीं कर पाओगे, तुम्हारे सारे डिसीजंस रॉन्ग होने वाले हैं। इतनी मैं तुमको अभी लिख के जो ना एक, एक प्रमाण पत्र पर साइन कर सकता हूँ।
लेकिन मैं जानता हूँ कि कोई भी हो तुम इतनी गलत बात तो नहीं होने दोगे, क्योंकि तुम जानते हो उन दो लोगों के बारे में जिन्होंने आज तक तुमको हर एक कंफर्ट दिया है, तुम्हारे लिए हर बेस्ट पॉसिबल चीज़ तुम्हारे सामने ला के रखी है, तुम्हारी एक डिमांड पे तुम्हारे लिए दिनों रात मेहनत की है, तुम कंफर्टेबल रहो सिर्फ इस चीज़ के लिए। बदले में उन्होंने एक चीज़ मांगी है कि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पढ़ाई में 95% is what they want, they just want कि तुम मेहनत करना सीखो और कुछ एक अच्छे इंसान बनो। एंड I guess बच्चे जो टेंथ बोर्ड्स को जो ना लेकर के एक बहुत ही छोटी सी चीज़ मानते हैं, भाई भूल जाओ, अभी आपने कुछ उखाड़ा नहीं है लाइफ में जो आप इसे एक बहुत छोटी सी चीज़ मान रहे हो। 16 साल तक आपको रेज किया गया है अपने टेंथ के बोर्ड्स को अच्छे तरीके से पास करने के लिए। पास करने का मतलब ये नहीं है कि आप 60-70% से पास कर रहे हो। हर एक बच्चे के माँ बाप यही चाहते हैं कि हमारे बच्चे जो ना एवरेज में ना आए, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है यार, एक क्लास होती है उसमें 3 से 4 बच्चे टॉपर बनते हैं, बाकी क्लास जो ना बैठ के ताली बजाती है। कौन ही माँ बाप चाहेंगे कि लेकर के मेरा बच्चा जो ना वहाँ वो एक भीड़ में बैठा हो जहाँ वो ताली बजा रहा हो। दे ऑल जस्ट वांट के जिसके लिए ताली बज रही हो। एंड तुम भी चाहते हो ना एट, एट सम पॉइंट, अगर अपने आप से अभी के अभी क्वेश्चन करते हो, if you are in the solitude, then if you will just question that one thing to yourself only कि भाई क्या चाहता हूँ मैं, तो तुम्हारे को एक चीज़ रियलाइज होगी कि एट लास्ट अपने मम्मी पापा को खुश करना। एंड मैं गारंटी दे रहा हूँ भाई तुम्हें इस बात की, prove yourself in the boards, इतनी बात की गारंटी है तुम्हारे माँ बाप इससे ज़्यादा खुश कभी नहीं होंगे। अब तुम्हारे पास में एक एम भी है, एक मोटिवेशन भी है, और तुम्हारे पास में एक रियलिटी चेक भी है। So now the decision is yours कि शायद से अब तुम पढ़ना स्टार्ट कर दो, या फिर अभी वही बात है यार कि फिर समय बर्बाद करो, क्या ही है। मैंने ये जो स्टार्टिंग का 5 मिनट का पोर्शन रखा था ना वीडियो को, बहुत क्लियर रखा था कि देखो यहाँ पर से जो ना बच्चे जो भी होंगे, जो समझदार होंगे वो टिक रहे होंगे। अगर तुम बिल्कुल इस करंट टाइम स्टैम्प तक जो ना लेकर के टिके हो, तो अब अपना डिसीजन बता देना इन द कमेंट सेक्शन कि भाई क्या करने वाले हो तुम, क्या अभी भी टाइम वेस्ट करोगे कि या फिर तुम अभी अब चीज़ों में वापस से स्टार्ट करोगे या रीस्टार्ट करोगे, जो भी करोगे स्टार्ट या रीस्टार्ट, वो कमेंट ज़रूर कर देना। क्योंकि मैं चाहता हूँ कि यार भाई जो भी चीज़ बन रही हो ना, this is just not a video, या फिर सिर्फ इसका मकसद ये नहीं है कि मेरा एक चैनल है तो मुझे उस पर वीडियो डालनी है। आई जस्ट वांट कि भाई देखो अगर मैं कोई चीज़ बना रहा हूँ ना तो उससे बच्चों की लाइफ पे अफेक्ट पड़े। I am not that influencer की एक नाइन इस टू सिक्सटीन के रेशियो पे आए, समझ रहे हो तुम, गाना बज रहा है, डांस किया and all I am gone. तो लाइक वो चीज़ ना मुझे कभी करनी थी। एक बहुत छोटा सा गोल है मेरा कि मैं और तुम मिल करके तुम्हारे बोर्ड्स बचाएं।
और इसमें मैं इतनी गारंटी दे रहा हूँ भाई तुम्हें कि मैं अपनी जी और जान लगा दूंगा। तीन महीने जो ये मेरी लाइफ के निकलते हैं ना, जनवरी फरवरी मार्च, ये पिछले दो साल से मैं ऑब्जर्व करता हुआ आ रहा हूँ, because you guys are my third batch, कि मैं जो है ना सो नहीं पाता। माँ कसम एक घंटे की तो नींद मिलती है दिन में, क्योंकि बीस से बाईस घंटे तो मैं या तो तुम्हारे लिए कुछ कर रहा होता हूँ, बना रहा होता हूँ, या लाइव क्लासेस में होता हूँ, कुछ ना कुछ होता हूँ, तुम्हारे सामने होता हूँ, या अगर तुम्हारे सामने नहीं हो तो कोई ना कोई एक ऐसी चीज़ आ जाती है जिसमें क्लियरली दिख जाता है कि भैया की बहुत मेहनत लगी है। तो यार देखो, मुझे अपनी मेहनत का भी जो ना लेकर के इतना कोई पर्सनल रिग्रेट नहीं होगा कि भाई बच्चों के लिए इतना कुछ किया उसके बाद में, क्योंकि ऑब्वियसली भाई हज़ारों बच्चे हैं, उसमें से बहुत सारे अच्छा परफॉर्म करेंगे, बहुत सारा एवरेज परफॉर्म लाइक परफॉर्म करेंगे, और बहुत सारे ऐसे भी होंगे जो नहीं कर पाए परफॉर्म, क्योंकि उसमें ना ना ही मेरी गलती है, it's like तुम पढ़ते हो तो रिजल्ट आएगा, नहीं पढ़ते हो तो नहीं आएगा। लेकिन बात क्या है, अगर तुम उस चीज़ पर खेल सकते हो कि हाँ यार मम्मी पापा को जैसा भी लगे, उनको लोग कैसी भी बातें बोलें, तो भाई देखो फिर तो तुम लाइफ में ही कुछ नहीं कर सकते। मैं तुम्हें एक बहुत क्लियर बात बता रहा हूँ, my words can be harsh but they are true, इतनी मैं गारंटी दे रहा हूँ। तो अब तुम्हें एक डिसीजन लेना है और वो कमेंट कर देना, कर देना वो सब कमेंट तुम। अभी हम चलते हैं व्हाइट बोर्ड की तरफ, एंड I want कि तुम इस वीडियो के अब एंड तक टिके रहो।
यार अब अगर मैं फाइनली बात करूं कि भाई साहब आपको जो है ना लेकर के पढ़ना कैसे, तो उससे सबसे पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि आपके सब्जेक्ट्स किस तरीके के हैं और उसके बाद में हर एक सब्जेक्ट पे क्या रिक्वायरमेंट है और वो रिक्वायरमेंट फुलफिल कैसे होगी, ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले तो मैं बात कर लूँगा अबाउट your science, मतलब पीसीबी, ठीक है, मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, इसे कैसे करना है, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, सबसे ज़्यादा एफर्ट्स ये ले रही होगी और सबसे कम नंबर तुम्हारे इसी में आएंगे, समझ लो। तो बेसिकली देखो, तुम एक छोटी सी बात समझ लो, यहाँ पर फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में बस सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है ना, that is concept. सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ is concept. Concept जो है भाई, अगर ये आपका एक बार बिल्ड हो गया तो फिर ये ऑटोमेटिक लाइक ये जो पीवाईक्यूज है ना, जिसके बाद में तुम्हारे बोर्ड्स में अच्छे नंबर आते हैं, वो हो जाएगा, क्योंकि ये दो चीज़ें जो ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, समझ रहे हो, इंटरलिंक्ड हैं एक दूसरे से। कॉन्सेप्ट क्लियर है तभी पीवाईक्यूज चमकेंगे और तभी बोर्ड्स अच्छे जाएंगे। तो कॉन्सेप्ट समझना it's very important. भैया कॉन्सेप्ट समझें कैसे, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अभी एक और आ जाती है, क्योंकि मैं सिर्फ वो इंसान थोड़ी हूँ जो यहाँ पर एक वीडियो बना रहा है और बस ये बता रहा है कि ये कर लो वो कर लो, फिर ये तो कुछ है ही नहीं कि भाई करना कैसे है, कि मैं क्या हेल्प कर सकता हूँ। देखो सबसे पहली चीज़ कॉन्सेप्ट की अगर मैं बात करूँ, मेरे हर एक वन शॉट को तुम देख सकते हो यूट्यूब पे, हर एक चैप्टर पर मेरा वन शॉट अवेलेबल है, तो मैं जो भी चैप्टर पढ़ना है बस नाम आगे डाल देना मेरा और हर एक वीडियो तुमको देखने को मिल जाएगी। तो कॉन्सेप्ट तुम उधर से क्लियर कर सकते हो, मतलब हर एक चैप्टर पे तीन तीन चार चार वीडियोस तुमको देखने को मिल जाएंगी। इवन दो अभी मैं केमिस्ट्री की मैराथन आज के दिन ही, आज रात के आठ बजे से जो ना मैं स्केड्यूल करने वाला हूँ, पूरा सिलेबस उसमें निपटेगा। अब अगर तुम सीरियस बच्चे हो तो तुम आज ही से पढ़ना बैठ जाओगे। उसके बाद में लेकर के हम यहाँ से बात करेंगे दूसरी चीजें पीवाईक्यूज। पीवाईक्यूज क्यों भाई? क्योंकि इसमें जो ना they will give you an idea.
कि कितने लेवल तक क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं और बस क्या लेवल है, दोनों चीजें समझो कि किस लेवल तक पूछे जा सकते हो, क्या लेवल है, किस लेवल तक पूछे जा सकते हैं, तो तुम्हें उस तक तो प्रिपेयर्ड कर, लाइक प्रिपेयर्ड खुद को करना ही करना है। और क्या लेवल है, बस तुम्हें इस माइंडसेट के साथ चलना है कि भाई देखो इतने ही लेवल तक मैं अभी जो ना सात दिनों में प्रैक्टिस करूंगा, बिकॉज इससे ऊपर जाऊंगा टाइम वेस्ट है, जब जाने का कोई मतलब ही नहीं है, समझ रहे हो। उसके बाद में भैया थर्ड थिंग इज नोट्स. अगर आपने इन तीन सब्जेक्ट्स में नोट्स अपने नहीं बनाए तो आप ये समझ लो आप एक हफ्ते बाद में सब भूल जाओगे, क्योंकि इतने कॉन्सेप्ट इतने कॉन्सेप्ट है, उन्हें रिवाइज कैसे करोगे, बार बार क्या वीडियोस खोल के देखोगे, नहीं ना, तो इसलिए नोट्स। उसके बाद भैया मैथमेटिक्स की बात करूं, सीधा सीधा सिंपल फॉर्मूला है भैया। फॉर्मूलाज पहले समझ लो, कोई भी एक चैप्टर पे लाइक आधे पेज के फॉर्मूला भी नहीं होंगे, दो से तीन फॉर्मूले हमको लेकर के समझने हो। उसके बाद सीधा सीधा गेम कैलकुलेशन का, और हम लेकर के कोई भी किताब नहीं उठाएंगे, ना ही कोई क्वेश्चन बैंक, पीवाईक्यूज की किताब उठाएंगे डायरेक्टली और है ना सॉल्व करना स्टार्ट कर देंगे, सिंपल। कंप्यूटर्स की बात करूं, तुम्हारा सबसे बड़ा सबसे बड़ा जो एक दुश्मन है ना एज ऑफ नाउ, वो है कंप्यूटर्स। क्योंकि यहां पर पहली बात तो तुमको नाइन्थ की सारी चीजें आनी चाहिए, बेसिक लेवल पे तुम्हारे जो ना एक फाउंडेशन क्लियर होनी चाहिए। अगर नाइन्थ नहीं आती टेंथ तो बेटा तुम पढ़ ही नहीं सकते ना, बात वो है ही नहीं कि मतलब तुमने अगर नाइन्थ मिस भी कर दी तो टेंथ बहुत अच्छे से पढ़ दूंगा, कैसे? अगर बेसिक आपकी क्लियर है ही नहीं तो आप कहां एडवांस्ड लेवल पे जाओगे। तो पहले पूरी नाइन्थ करनी है, फिर पूरी टेंथ करनी है। तो हाँ, ये एक बहुत बड़ी बात है, एक बहुत बड़ा गोल है, और ये चीज तुमको ढंग से समझनी पड़ेगी। उसके बाद में अगर मैं बात करूं यहां पर से एचसीजी की, इट्स लाइक वन शॉट्स तुम अगर लेकर के ढंग से देख लेते हो, मेरे सारे सब्जेक्ट्स पर जो ना वन शॉट्स और मैराथन सब पे अवेलेबल है भाई। तुम यूट्यूब पे सर्च तो मारो, तुम्हें प्रणय भैया से पढ़ना है तो बस क्लियरली एक चीज सर्च मारनी, मान लो ज्योग्राफी पढ़नी है, ज्योग्राफी वन शॉट प्रणय मिश्रा या फिर geography one shot clarify knowledge, कुछ भी डाल दो तुमको सब मिल जाएगा। उसके बाद में नोट्स तुम्हें खुद से बनाने, देखो नोट्स मैं तुम्हें दे सकता हूँ, दिए भी हैं, अवेलेबल भी हैं, लेकिन मेन बात यह कि खुद से बनाओ, ये चीज मैं चाहता हूँ। उसके बाद में ये इंग्लिश लिटरेचर, मैंने यहाँ पर इतनी तगड़ी एक लाइब्रेरी बना रखी है तुम्हारी इंग्लिश लिटरेचर की, लिटरली कि तुम सब कर लोगे उसके थ्रू। मस्ती मजाक में तुम्हारी कैसे सारी चीजें हो जाएंगी तुम्हें खुद भी पता नहीं पड़ेगा, तो वो चीज भी अवेलेबल है। उसके बाद में लैंग्वेज, भाई देखो मैं तुम्हें एक छोटी सी बात बता दूं, ये एक वो सब्जेक्ट है जो तुम्हारा पहला बोर्ड एग्जाम हो रहा होगा, और अगर इसमें तुमने हक दिया तो तुम पूरे बोर्ड एग्जाम में हगोगे। और फॉर श्योर अगर तुम अभी से ही पढ़ना स्टार्ट करते हो तुम्हारा कोई बहुत अच्छा पेपर नहीं आएगा। कैसे तुम एकदम से जो है किसी लैंग्वेज को बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग कर लोगे, क्योंकि इतने इतनी तगड़ी इंग्लिश आती है मां कसम ICSE के बोर्ड एग्जाम में कि तुम्हारे जो ना एक, एक सेकंड को तोते भगेंगे, लेकिन स्टिल तुम कर सकते हो अगर तुम फोकस करते हो अभी अपनी किताबों पे। मेन चीज भाई किताब ही है, आपको वही मोटी किताब उठा के पढ़नी पड़ेगी, उसमें से ही कुछ ना कुछ डेली एक ऐसे लिखना पड़ेगा, सब कुछ करना पड़ेगा, तभी सारी चीजें हो सकती हैं, समझ रहे हो। उसके बाद में अगर मैं आगे बढ़ता हूं, अब देखो मेन जो चीज आ जाती है that is seven days plan. अब तुम्हारे भैया ने जो है तुम्हारे साथ में एक छोटा सा जो है लाइक एक छोटी सी ट्रिक करी है, और वो ये है कि यार देखो मैं जो ना ये नहीं चाहता कि तुम बेवकूफों की तरह ये समझने लगो कि सात दिन में सब कुछ पॉसिबल है। नहीं सर, सात दिन वो होंगे जिस दिन तुम्हारा सिर्फ एक टारगेट होगा कि भाई जो भी चीज को मैं लेकर के बैठ रहा हूं मैं कंप्लीट करूंगा, नहीं तो मेरा दिन पूरा नहीं हो रहा।
समझ रहे हो? मेरा टारगेट एक वही है कि भाई मैं जो भी चीज को उठा के बैठ रहा हूं ना वो मुझे कंप्लीट करनी ही है एट एनी कॉस्ट, नहीं तो मेरा दिन पूरा नहीं हो रहा। तो यहां पर से अगर मैं इसकी बात करूं तो देखो सबसे पहले तो जो तुम्हारा डे वन होगा ना उसमें तुम मैथमेटिक्स उठा के बैठ जाओ, ये दो दिन का स्लॉट होगा। अब now you can just customize it at your own like comfort के भाई तुम्हें कैसे क्या करना है क्या नहीं करना है, तुम समझ रहे हो। देखो यहां से मैंने क्यों करा है कि लाइक ये दो दो तीन तीन दिन के स्लॉट्स इसलिए दिए हैं कि तुम अपने ईज पर जो ना इसको लेकर के कस्टमाइज कर सको, क्योंकि ऑब्वियसली मैं कोई एक ऐसा प्लान तो बना नहीं सकता जो यूनिवर्सल हो, हर बच्चे पे अप्लाई हो जाए, तो इसलिए तुम इसे अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर लेना। लेकिन हमारा डे वन होगा जिसमें मैथमेटिक्स को निपटाएंगे पार्ट वन। डे टू हमारा वो रहा होगा जहां पर हम लोग फिजिक्स की बात करेंगे। दो दिन में हमको फिजिक्स का आधा पोर्शन, पार्ट वन मतलब आधा पोर्शन निपटाना है। डे थ्री तुम्हारा केमिस्ट्री, एक बार में देखो तीन दिन का स्लॉट दिया, तीन दिन में केमिस्ट्री बहुत आराम से निपट सकती है, निपटानी ही है। तुम अभी मेरी जो एक लेकर के प्रीमियर सेशन होने वाला है उसमें तुम देख लेना, तुम केमिस्ट्री उस लेवल पे सीखोगे कि आज तक किसी ने नहीं सिखाई होगी। कुछ नहीं करना, आठ बजे से लेकर के बारह बजे बैठ जाना है बस। आठ से लेकर बारह तक एक सेशन में बैठ रहा हूं, मैं गारंटी दे रहा हूं तुम्हारी केमिस्ट्री डन है। उसके बाद में डे फोर क्या भैया फिजिक्स पार्ट टू आधा सिलेबस जो बच गया था, जो बाकी के बचाए लाइक बके लाइक बचे हुए चैप्टर्स थे वो हमको कर लेने। उसके बाद में डे फाइव की बात करूं, बायोलॉजी पार्ट वन अगेन यहां पर से तुम बायोलॉजी का आधा सिलेबस निपटाओगे। उसके बाद में लेकर के डे सिक्स भी, अब तुम देखोगे कायदे से मैंने चार दिन तुमको दे दिए बायोलॉजी कंप्लीट करने के लिए। बात ये हो रही है कि दो दिन तुम्हारी सीटिंग ऐसी होगी कि कोई ना कोई तुम लेक्चर्स उठा के बैठोगे, क्योंकि देखो मैंने क्या बोला, तीन चीजें हैं, कॉन्सेप्ट समझना है, पीवाईक्यूज लगाने हैं, नोट्स करने हैं। जो ये डेज डेज मैंने यहां पर लिख रखे हैं ना, these are the days जहां पर तुमको लेकर के अपनी क्या चीजें करनी है, तुमको क्लासेस अटेंड करनी है, कॉन्सेप्ट समझने पे फोकस करना हो। बाकी के जो लाइक बचे हुए दिन हैं, ठीक है, जो लाइक बकाया दिन है, वहां पर से लेकर के तुम क्या कर सकते हो, अपना आराम से पीवाईक्यूज कर लो, या फिर तुम अपना लेकर के हल्के उठा के जो है नोट्स वगैरह बना लो, तो वो चीज करनी है। उसके बाद में भाई डे सेवन क्या हो जाएगा तुम्हारा मैथमेटिक्स, जहां पर तुमको उसके जो लाइक बचे हुए चैप्टर्स है ना वो तुमको लेकर के निपटा लेने हैं, ठीक है। तो ऐसे तरीके से अगर तुम चलोगे तो समवेयर समवेयर अगर तुम मंडे से स्टार्ट करते हो, so if you are starting from Monday, तुम जो है ना लेकर के समवेयर पंद्रह दिन के अंदर अपनी सारी चीजें डन करके बैठ रहे होगे। और वही मेरा एक मेन टारगेट है कि तुम पंद्रह दिन के अंदर अंदर अपना सारी चीजें डन कर दो और सब कुछ एकदम बढ़िया तरीके से। सात दिन फोकस्ड इस चीज पे हैं हम कि भाई हमको कैसे जो ना लेकर के अपने सिलेबस को डन करना है। लेकिन सिर्फ सिलेबस ही डन नहीं करना होता, चीजें समझ के प्रैक्टिस भी करनी होती है, नोट्स भी बनाने होते हैं, तो वो चीज के सात दिन मैंने अलग से लिए हैं बस, ठीक है। अब मैं अगर तुमको, तुम सोच रहे होगे कि भैया इसमें कंप्यूटर्स कहाँ है, देखो जो तुम्हारे पास बचे हुए दिन होंगे, ठीक है, उसमें तुम लेकर के जहां तुम लाइक मेनली मान लो तुमने कोई कॉन्सेप्ट समझ लिया बायोलॉजी का और तुम वहां पर नहीं पढ़ रहे हो, ठीक है, मतलब मान लो कि आज के दिन की अगर हम बात करें, ठीक है, मतलब एक हमारे पास में मान लो फिफ्टींथ जैन है जिस दिन तुमने लेकर के मान लो हमारी मैथ्स पढ़ी, ठीक है, अब तुम्हारे पास में क्या है सिक्सटींथ जैन भी तो है, इसमें तुम्हारे को जो थोड़ा बहुत टाइम मिला उसमें तुमने कंप्यूटर्स कर ली, ठीक है, कंप्यूटर्स कर ली, उसके बाद में जो थोड़ा बहुत टाइम मिला उसमें तुमने हिस्ट्री सिविक्स ज्योग्राफी कर ली, तो ऐसे तुम्हें मैनेज करना पड़ेगा। तभी मैंने जो ना लेकर के नंबर ऑफ डेज इंक्रीज की।
अब जैसे कि जितनी भी सारी चीज़ें मैंने बताई, फर्स्ट ऑफ ऑल वो कोई रामबाण उपाय नहीं है।
वो चीज़ जो ना क्लियरली हर बच्चे पर जो ना लेकर के प्रैक्टिकली पॉसिबल है ही नहीं कि अप्लाई हो जाए। तो इसलिए जो ना मैंने लेकर के वो सात दिन को पंद्रह दिन में सेटल डाउन किया है, so that you can just customize on your own comfort के भाई किस तरीके से जो ना मैं सारी चीज़ें कर रहा हूँ। बेसिक थिंग इज कि मैंने टारगेट किया है पीसीएमबी और तुम्हारे कंप्यूटर्स को कि भाई तुम जो ना इन सारी चीज़ों को प्लान आउट कर देना, बाकी हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी, इंग्लिश ये सब होता रहेगा। मतलब ये एक ऐसा नहीं है कि होता रहेगा, पढ़ना इन्हें भी पड़ेगा, अच्छे तरीके से पढ़ना पड़ेगा, सब करना पड़ेगा, लेकिन उतने एफर्ट्स नहीं जाएंगे क्योंकि ये हो सकता है, ये स्टिल पॉसिबल है कि तुम लास्ट दिन पे ही पढ़ के कर लो। मेन कंसर्न है कि हम लेकर के अपने पीसीएमबी को और कंप्यूटर्स को डन कर रहे हो, ठीक है। तो इन्हें तुम अपने अकॉर्डिंग लाइक कस्टमाइज कर लेना। अब देखो यार, तुमसे जैसे कि मैंने एक स्टार्टिंग में एक बात बोली थी कि तुम्हारे भैया तुम्हारे लिए इतनी मेहनत करेंगे, इतनी मेहनत करेंगे कि हर चीज़ जो ना क्लियरली विजिबल होगी तुम्हारे सामने। तो इसीलिए अब शायद से मैंने एक इतनी अच्छी चीज़ तुम्हारे लिए प्लान की है कि तुम बहुत ज़्यादा मन ही मन जो ना लेकर के मतलब तुम सोचोगे कि हाँ भाई प्रणय भैया ये आपने बहुत तगड़ी चीज़ कर दी। उसी को बताने के लिए let's just get back to the white board. वहाँ पर।
अब जैसे कि मैंने तुमको बताया कि भाई कंप्यूटर्स के लिए मैंने लिटरली एक ऐसी चीज कर रखी है जो तुम सोच भी नहीं सकते थे कि हाँ प्रणय भैया कुछ ऐसा कर देंगे। हम लोग यूट्यूब पर एक लाइव सेशन ले रहे हैं, मैं लाइव आकर के यहाँ पर तुमको पढ़ाऊंगा। तुम्हारी पूरी कंप्यूटर का हम एक मैराथन कर रहे हैं जिसमें complete syllabus of class tenth will be completed. मतलब नाइन्थ का मैं तुम्हारे को आधे घंटे में पूरा रिकैप भी दे दूंगा कि भाई क्या क्या प्रोग्रामिंग की चीजें लाइक जरूरी है। उसके बाद में टेंथ की हर एक चीज, हर एक तरीका का लाइक हर एक तरीके का प्रोग्राम हम लोग वहां पर कर रहे होंगे। कंप्यूटर्स का एक मैराथन होगा जो रात के आठ बजे से होने वाला है। चौदह जनवरी को ये संडे के दिन पे हो रहा है। तुम्हारे भैया संडे को कहीं नहीं जा रहा है। I am with you, मैं तुम्हारे को हर एक चीज अच्छे तरीके से पढ़ा रहा हूं। बेसिक टू एडवांस हम इसमें चलेंगे। बस एक टारगेट मान रहा हूं कि भाई पांच सौ बच्चे लाइव आकर के उसमें बैठ के पढ़ रहे हो। कंप्यूटर्स बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, बहुत डिमांड आती है मेरे पास, तभी ये चीज मैं तुम्हारी डिमांड पे ही कर रहा हूं। तो इस चीज को जो ना बहुत अच्छे तरीके से इसका एक रिमाइंडर सेट कर लो। इसका जो सेशन है वो बहुत जल्दी स्केड्यूल हो जाएगा, तो उसका रिमाइंडर लगा लेना। इसमें आकर के लाइव बैठ के हमको पढ़ना है, ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा टारगेट है। अगर तुम कंप्यूटर्स लिटरली डन करना चाहते हो एक ही दिन में तो ये चीज कर लेना, ठीक है। अब मैं तुमको एक बहुत जरूरी चीज और बताना चाहता हूं, दैट इज कि भाई देखो, मैंने पर्सनल लेवल पे कुछ बच्चों के लिए जो ना एक तगड़ा वाला प्लान भी बनाया है। अगर तुम इसे फॉलो करना चाहो तो बस मेरी बात को एक मिनट को सुन लेना। यहां पर हम लोग फिफ्टींथ जैन को एक सेम सेशन लेने वाले हैं, लाइक मैथमेटिक्स पार्ट वन, सेवनटीन्थ को हम फिजिक्स पार्ट वन, नाइनटीन्थ को केमिस्ट्री वन शॉट। अब तुम देख रहे हो कि भैया ये पूरा जो पैटर्न है ना, ये कुछ वैसा ही लग रहा है जो भी आपने मुझे बताया था बताया था। अब मैंने उसके टाइम पे जो ना लेकर के तुमसे ये नहीं कहा था कि तुमको कोई स्पेसिफिक यूट्यूब से ही पढ़ना है, मेरी वीडियो से ही पढ़ना है, वो तुम अपने मन से डिसाइड कर सकते हो। And the still the decision is like the decision is yours only कि भाई तुमको जो ना किस जगह से पढ़ना है। लेकिन मैं बस बता रहा हूं कि अगर तुमसे लाइक तुम्हारा एक मन कर रहा है कि प्रणय भैया के साथ में बैठ के पढ़ना है, हम उनसे इंटरेक्ट करते हुए पढ़ेंगे, तो फिर तुम लेकर के Board Saviour Series में आ सकते हो। गिनती की साठ से सत्तर सीट्स बची हुई हैं। हमने लेकर के कल के दिन एक लास्ट हंड्रेड सीट्स कूपन कोड बनाया था क्योंकि सिर्फ सौ सीट बची हुई थी। Board Saviour Series नाम से ही पता पड़ जाता है कि इसका काम क्या है।
मतलब बोर्ड्स को बचाने के लिए इस चीज को हमने बनाया। इसमें दो बार का सिलेबस कंप्लीशन है, अच्छे तरीके से देख लो। यहाँ पर तुम्हारे टीचर्स और तुम्हारे प्रणय भैया दोनों पढ़ा रहे होते हैं, पीसीएमबी, एचसीजी, इंग्लिश, कंप्यूटर्स, हर एक सब्जेक्ट हो रहा होता है। And the best thing is कि भाई देखो एट दिस मोमेंट अगर पढ़ रहे हो डाउट्स आ गए तो क्या होगा, तो यूट्यूब पे यार ऑब्वियसली वो फीचर ही नहीं है कि मैं तुम्हारे डाउट क्लियर कर दूं, लेकिन यहां पर है classes one on one interactive है, तो माइक खोल के अपना डाउट पूछ सकते हो। लिटरली माइक खोल के जो चीज लोग लाखों रुपए लाइक लाखों रुपए तुमसे चार्ज करते हैं, वही सेम चीज अब तुम देखो कितने अफोर्डेबल प्राइस पे तुमको मिल रही है। यहां पर तुम्हारे नोट्स, डीपीपीज, ई बुक्स सब हम दे रहे होंगे, स्लाइड्स अटैच्ड होंगी क्लासेस के साथ, सारे सब्जेक्ट्स हो रहे होंगे। तुम्हारे को यहां पर से टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, अगर कोई भी चैप्टर पे मान लो टेस्ट देना है तुम इसके थ्रू दे सकते हो। साथ साथ यहां पर तुमको मेंटोरशिप डेली बेसिस पे मिलेगी। तो लेट सपोज अगर तुम्हारी कोई क्लास मिस भी हो गई तो भाई आपके पास में यहां पर से एक वो चीज है कि बोर्ड्स के एक दिन पहले भी तुम्हारे पास एक मेंटोर बैठा होगा जो तुम्हारे को गाइड कर देगा कैसे क्या करना है क्या नहीं करना है। ये बोर्ड्स के एंड तक तुम्हारे साथ स्टे कर रही होगी। The pricing is four four nine nine rupees. लेकिन अगर तुम अभी एक कूपन कोड यूज करते हो लास्ट हंड्रेड सीट्स में, फिर बता दूं बहुत लिमिटेड सीट्स हैं, एक दिन या फिर कह सकते हैं सिर्फ आज का ही दिन है तुम्हारे पास अभी एनरोल करने के लिए। If you just use it, use last hundred seats और तुम लेकर के थ्री वन फाइव जीरो में एनरोल कर लोगे। तुम्हारे को अगर एनरोल करना है भाई मैं बता दूं, link is right there in the description box. बहुत कम बच्चे हैं, मैं ये चीज लाइक इस वीडियो को लेट सपोज दस हजार बच्चे देख रहे हैं, हर कोई तो एनरोल नहीं कर सकता। स्टिल मैं बता रहा हूं, if you want to, you guys can just go on to the app, तो वहां से एनरोल कर सकते हो, या फिर तुम काउंसलर से कनेक्ट कर सकते हो and they will make you enroll, ठीक है। उसके बाद में अब मैं अगर तुम्हारे को एक बहुत ज्यादा जरूरी चीज बता दूं, जैसे मैंने तुमको बताया भाई देखो सब्जेक्ट्स जो है ना लेकर के, एक तो सब्जेक्ट्स वाला मेन गेम हो गया और एक गेम हो गया तुम्हारा डेज वाला, ठीक है। तुमको इसको कुछ ऐसे मैनेज करना है कि मान लो आज मैं एक वो दिन मान रहा हूं जहां पर मैं जो है कोई कॉन्सेप्ट उठा के बैठा हूं, ठीक है, मतलब मैं कोई कॉन्सेप्ट लेकर के बैठ गया हूं कि आज मुझे इतनी चीजें डन ही करनी है एट एनी कॉस्ट। तो अगर ये तुम्हारा एक कोई मान लो दिमाग में टारगेट चल रहा है, तो तुम क्या करोगे कि भाई आज के दिन मैंने इसको मान लो अच्छे तरीके से सब कुछ डन कर लिया, ठीक है, लेट सपोज मैंने जो ना आज के दिन में इसको सब कुछ अच्छे तरीके से डन कर लिया, तो मैं बस एक चीज मेक श्योर कर रहा हूं कि जो भी मैं एक लाइक मान लो लेट सपोज मैं आज केमिस्ट्री पढ़ रहा हूं, ठीक है, तो मैंने जो आज ये प्रीमियर सेशन को लाइव किया है तुम उसके थ्रू पढ़ रहे हो, ठीक है, तो तुमको एक चीज मेक श्योर करनी है कि जो भी वीडियो उसकी लेंथ चाहे छह घंटे हो, आठ घंटे हो, दस घंटे हो, लाइव है जो भी है, उसे तुम्हें एक ही दिन में करना है। ये बहुत ज्यादा जरूरी चीज है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखो भाई तुम अगर इन पंद्रह दिन में भी, एक बहुत ही खतरनाक चीज होती है विच इज बैकलॉग, अगर तुमने इन पंद्रह दिन में भी जो ना लेकर के बैकलॉग बना लिए, पहले तो एक बात समझ लो भाई तुम्हारे पास ग्यारह महीने का बैकलॉग रखा है, अगर तुम इन पंद्रह दिन में भी बैकलॉग बनाने बैठोगे तुम्हारी पूरी लाइक प्रिपरेशन की जो ना धज्जियां उड़ जानी है। तो इट्स माई रिक्वेस्ट कि इन समय पे बैकलॉग्स हमको नहीं बनाने हैं, जो भी काम जब हो रहा है तब करना है। और आई होप सो तुमको सारी चीजें अच्छे तरीके से समझ में आ गई हूं, इस वीडियो ने तुम्हारी बहुत ज्यादा हेल्प की हो। अभी हम रखते हैं यार इस वाले वीडियो में इतना ही, एंड मिलते हैं तुम्हारे अपकमिंग वीडियोस में। तब तक के लिए thanks for watching, happy learning, bye bye, love you all, hustle hard.